दोस्तों, कोई व्यक्ति बुरे कर्म करता है या अच्छे कर्म करता है, बुरे कर्म की हमेशा बुरी सजा होती है और अच्छे कर्म की अच्छी सजा मिलती है। आज हम बात करने वाले हैं गरुड़ पुराण में वो कौन से गंदे कर्म कहे गए हैं जिसमें बताया गया है कि पराई स्त्री के साथ संभोग करने वाला व्यक्ति कितनी बुरी ताड़ना सहता है, नर्क में जाता है और उसको गर्म कढ़ाई के तेल में तल दिया जाता है। तो ये जानने के लिए वीडियो को ध्यान से सुनिएगा। गरुड़ पुराण का नाम आपने जरूर सुना होगा। यह विष्णु पुराण का एक हिस्सा है। इसमें भगवान विष्णु और पक्षियों के देवता गरुड़ के बीच हुए संवाद का जिक्र किया गया है। इस ग्रंथ से मृत्यु के बाद होने वाली गतिविधियों का ब्यौरा दिया गया है, जैसे मरने के बाद क्या-क्या होता है और कर्मों के कैसे फल और कैसी सजा मिलती है। स्वर्ग और नर्क का सिद्धांत भी इसी ग्रंथ में बताया गया है। इस ग्रंथ का एक भाग पूर्ण रूप से कर्मों के लिए दी जाने वाली सजाओं पर आधारित है। तो आइए आपको बताते हैं इसमें दी गई सबसे भयावह सजाओं के बारे में। ऐसा कहा जाता है कि जो लोग दूसरों के पैसे लूटते हैं उन्हें यमदूत रस्सी से बांधकर नर्क में मारते हैं। अगर वो बेहोश हो जाते हैं तो उनके होश में आने के बाद फिर उन्हें पीटा जाता है। गरुड़ पुराण के अनुसार नर्क का ये हिस्सा उन पति या पत्नियों के लिए भी होता है जो अपने पति या पत्नी के साथ तब तक ही रहते हैं जब तक उनके पास पैसा और खुशी रहती है। इसमें भी तनिश्रम जैसी सजा देने का प्रावधान है। अगली सजा का नाम है रौरावम। ये सजा उन पापियों के लिए है जो दूसरों की दौलत पर ऐश करते हैं और उनकी खुशियां छीन लेते हैं। ऐसे पापियों को सांपों से भरे हुए एक कुएं में ढकेल दिया जाता है। कुंभी पाकम, ये सजा उन पापियों के लिए है जो अपने स्वार्थ के लिए जीवों को मारते हैं। ऐसे पापियों को बड़े बर्तन में गर्म तेल डालकर तला जाता है। काला सूत्रम, ये सजा उनके लिए होती है जो अपने बड़े बुजुर्गों का सम्मान नहीं करते। इन पापियों को नर्क की आग में डुबाया जाता है। ऐसा तब तक किया जाता है जब तक उनकी खाल न निकल जाए। अगली सजा और भी भयावह है दोस्तों। अगली सजा है असीता पत्रम। ये सजा उनके लिए है जो अपने काम को सही से नहीं करते और उनकी लापरवाही से किसी और को भुगतना पड़ता है। ऐसे लोगों के शरीर को नुकीली धार वाले चाकू से गोद दिया जाता है और फिर कोड़े बरसाए जाते हैं। अगली सजा है अंधकूपम। ये उन लोगों के लिए होता है जो बुरे स्वभाव के होते हैं और उन्हें अच्छे लोगों को परेशान करने और सताने में बहुत मजा आता है। इसमें पापियों को ऐसे कुएं में डाला जाता है जिसमें कई खतरनाक जानवर और सांप होते हैं। अगली सजा का नाम है तप्त मूर्ति। जो लोग सोने या अन्य किसी धातु को चुराते हैं उन्हें नरक की गर्म आग में जिंदा जला दिया जाता है। अगली सजा का नाम है किमरी भोजनम। ऐसे लोग दूसरों के बस स्वार्थ के लिए इस्तेमाल करते हैं, उन्हें ये खौफनाक सजा दी जाती है। ऐसे लोगों को नर्क में कीड़े और सरीसृप जिंदा ही खा जाते हैं। दोस्तों, ऐसी ही अनेक सजाएं हैं नरक में लेकिन कुल मिलाकर सार यह है कि हमें कभी किसी का बुरा नहीं करना चाहिए। बुरा करने से शायद कुछ खुशियां हमें मिल जाती हैं, लेकिन जब आप लंबे समय के दौरान देखेंगे तो उससे हमें दुख ही मिलता है। इसलिए कुछ सेकंड के खुशी के लिए लंबे समय के लिए दुखी होने से अच्छा है अच्छे काम करना, ईमानदारी से रहना। अगर आप इस बात से सहमत हैं तो लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो को और इस वीडियो को सभी के साथ शेयर कीजिएगा ताकि वो गलत कर्म करने से बच पाएं। अगर कोई आपका खास है तो उसको वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।